अभी ये जो इकोनॉमिक डिप्रेशन जो चल रहा है, अभी यहाँ पे दो टाइप्स के आइडियोलॉजीज है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दो, एक नई कंसेप्ट बता रहा हूं मैं। एक कैपिटलिस्ट होता है और एक सोशलिस्ट होता है, ठीक है। अभी जो इकोनॉमिक डिप्रेशन जो चल रहा था ये सब कैपिटलिस्ट कंट्रीज में चल रहा था। फॉर एग्जांपल यूएसए में डिप्रेशन चल रहा था, यूके में डिप्रेशन चल रहा था, पूरे यूरोपियन कंट्रीज में डिप्रेशन चल रहा था। पर एक सोशलिस्ट कंट्री थी जहां पे इकोनॉमिक डिप्रेशन नहीं चल रहा था, उसका नाम है USSR, Union of Soviet Socialist Republic, मतलब आज प्रेजेंट का रशिया, जिन्होंने ये सोशलिस्ट आइडियोलॉजी अडॉप्ट की थी और वो बहुत ज़्यादा शाइन कर रहा था, उनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी से चल रही थी। और यही एक रीजन था, आज भी आज भी जो झगड़े होते हैं ये दो आइडियोलॉजी के हिसाब से होते हैं। कैपिटलिस्ट झगड़ा करते हैं, सोशलिस्ट, ठीक है। कैपिटलिस्ट बोलते हैं कि हमारी आइडियोलॉजी अच्छी है, सोशलिस्ट बोलते हैं कि हमारी आइडियोलॉजी अच्छी है, ठीक है। और इंडिया में एक ही लीडर होता है जो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करता है, जिसका नाम है bhagat singh, ठीक है। ये bhagat singh इंडिया में यही एक लीडर होता है जो सोशलिज्म को फॉलो करता है और इंडिया में सोशलिज्म लाने की कोशिश कर रहा होता है, ठीक है। अभी यही एक रीजन होता है सोशलिज्म का कि bhagat singh की डेथ हो जाती है या bhagat singh को फांसी दी जाती है। यही सोशलिज्म एक रीजन है, क्योंकि ये इकोनॉमिक डिप्रेशन पूरे वर्ल्ड में चल रहा होता है, जिसमें जो कैपिटलिस्ट कंट्री है सब इकोनॉमिक डिप्रेशन के शिकार होते हैं, और ये सोशलिस्ट कंट्री है यूएसएसआर बहुत ज्यादा डेवलपमेंट कर रहा होता है, वो शाइन कर रहा होता है, ठीक है। अभी जब bhagat singh जेल में होता है तो वो एक बुक पढ़ रहा होता है लेनिन की, लेनिन की सोशलिज्म पे बुक पढ़ रहा होता है। और ये bhagat singh जो होता है ये अगर, ये ऐसा लीडर होता है जो इंडिया में सोशलिज्म लाने की कोशिश कर रहा होता है। और इंडिया में पहले ही कैपिटलिस्ट लोग हैं, जैसे कि जो ब्रिटिशर्स हैं ये भी कैपिटलिस्ट है, और इंडिया में बिजनेसमैन भी हुआ करते थे, ठीक है। इंडिया में बिजनेसमैन है, ब्रिटिशर्स है, पहले से ही बैठे हैं, तो ये कैपिटलिस्ट लोग हैं। ये सोशलिस्ट आइडियोलॉजी कैसे इंडिया में आने देते हैं, ठीक है। तो ये सोशलिस्ट इंडियन बिजनेसमैन को और ब्रिटिशर्स को क्या लगने लग गया कि अगर bhagat singh जेल से छूट गए और bhagat singh बाहर आ गया तो ये महात्मा गांधी जी से भी बड़ा लीडर बनेगा और इंडिया में सोशलिज्म लेके आएगा। और सोशलिज्म का कंसेप्ट क्या होता है कि सोशलिज्म का कंसेप्ट मतलब जो प्रॉपर्टी होती है सब लोगों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए, सब लोगों को इक्वली बेनिफिट रिसोर्सेस मिलने चाहिए। और ये इससे सबसे ज़्यादा डर रहे थे इंडियन बिजनेसमैन। तो इंडियन बिजनेसमैन को क्या लगा कि अगर bhagat singh जेल में से छूट गए तो अपन भिखमंगे हो जाएंगे, अपन भिखारी हो जाएंगे। इसलिए bhagat singh को दो फांसी की दो, दो दिन पहले ही उसको फांसी दी गई और ये सोशलिज्म का जो इंडिया में आने वाला जो कंसेप्ट था वो वही खत्म हो गया, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है। बहुत लोगों को लगता है कि महात्मा गांधी जी की वजह से bhagat singh की डेथ हुई, ऐसा कुछ नहीं था। ये सोशलिज्म, ये जो कंसेप्ट है, कैपिटलिस्ट लोग हैं, they were the, they, they should be considered as guilty for the death of bhagat singh, ठीक है।